Hello my beautiful and lovely friends, welcome back to my YouTube channel get prinkk with Ektaa Singh. बरसात का मौसम शुरू होने वाला है और मैंने सोचा कि क्यों ना कोई एक ऐसी हेल्दी डिश बनाई जाए जिसे खा के सबको मज़ा आ जाए, थोड़ी चटपटी भी हो, मज़ेदार भी हो, थोड़ी सी मीठी भी हो और साथ ही घर के सभी मेंबर्स को, मतलब बच्चे और बड़े सभी इसको स्वाद लेकर खाएं। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लेंगे noodles. Noodles को हमें बॉईल करना है। गर्म पानी करने के लिए रख दिया है मैंने और इसमें मैं इनको noodles को तोड़ कर डाल दूँगी। Noodles आप कोई भी ले सकते हैं, अगर आपके पास में noodles नहीं है तो आप maggi भी यूज़ कर सकते हैं, maggi नहीं है तो आप यप्पी noodles भी यूज़ कर सकते हैं। हम सिंपल noodles जिसका हम आ, आ, हक्का noodles वगैरह बनाते हैं, हम वो noodles भी इसमें यूज़ कर सकते हैं। इनको बॉईल करके अच्छे से हम छान के अलग रख देंगे थोड़ा ठंडा होने के लिए। अब जब तक ये ठंडे हो रहे हैं तब तक हम दूसरी प्रिपरेशन कर लेते हैं। मैंने बॉइल्ड आलू लिए हैं, ये कम से कम तीन आलू हैं जिनको मैंने बॉईल कर लिया था। इनको मैंने कद्दूकस कर लिया है इन आलूओं को। अब हम इसमें मिक्स करेंगे। सबसे पहले हम इसमें डालेंगे हरी मिर्ची। आप अपने स्वाद अनुसार भी डाल सकते हैं और अगर आपको ऐसा लगता है कि बच्चे खाने वाले हैं और आपको हरी मिर्ची यूज़ नहीं करनी है तो आप मत कीजिए। मैंने दो टीस्पून इसमें हरी मिर्ची यूज़ की है। इसके बाद मैंने कद्दूकस किया हुआ गाजर इसमें यूज़ किया है। थोड़ा हेल्दी बनाया है इसको तो मैंने गाजर यूज़ किया है। हम अपने अनुसार इसमें गाजर डाल सकते हैं। मैंने दो बड़े चम्मच गाजर डाला है। मैंने मटर को हल्का दरदरा पीस लिया था तो मटर भी मैंने इसमें यूज़ की है दो बड़े चम्मच। इसके साथ में अब हम इसमें डालेंगे Corflour. Corflour इसको बाइंडिंग में हमारी हेल्प करेगा तो ये मैं डाल रही हूँ इसमें वन टीस्पून। आप देख लीजिए अपने अंदाज से आप इसमें और उसमें ऐड ऑन कर सकते हैं थोड़ा सा। अब हम इसमें डालेंगे चावल का पिसा हुआ आटा। ये सिर्फ एक टेबल स्पून है, उससे ज़्यादा की हमें ज़रूरत नहीं रहेगी। फिर हम इसमें डाल रहे हैं नमक स्वाद अनुसार, नींबू का रस ये एक टीस्पून है। नींबू का रस थोड़ा इसमें और टेस्ट एड ऑन करने के लिए मैंने यूज़ किया है। ये है Origano. Origano मेरे पास में पिज़्ज़ा जो हम लोग ऑर्डर करते हैं उसमें आता है तो मैंने संभाल के रख लिया था। आप मार्केट से भी परचेस कर सकते हैं। तो ये Origano मैंने दो पैकेट इसमें डाल दिया है। इसके बाद अब हम इसमें यूज़ करेंगे Red Chilly Flax, जिसमें थोड़ा सा ब्लैक पेपर भी पिसा हुआ है साथ में। ये मेरे घर के ही पिसे हुए हैं। ये दो टीस्पून के बराबर सफिशिएंट है। अब हम इसमें यूज़ करेंगे food colour, red food colour use कर रही हूँ मैं। इससे कलर बहुत अच्छा आता है। ये टू पिंच के बराबर सफिशिएंट है इसमें।
और कलर की वजह से काफ़ी अच्छा भी दिखता है ये, इसलिए मैं इसको यूज़ कर रही हूँ। आप चाहें तो इसको स्किप भी कर सकते हैं। इसमें अब हम डालेंगे Maggi Masala. मैंने Maggi noodles यूज़ किए थे, इसलिए Maggi Masala डाल रही हूँ। अगर आप यिप्पी noodles या सादे noodles यूज़ करते हैं तो maggi सब्जी मसाला आप इसमें यूज़ करिएगा। इसके बाद अब मैं इसमें डालूँगी धनिया, बारीक कटा हुआ धनिया, और हमने जो noodles बॉईल किए थे अब हम उसको इसमें मिक्स कर देंगे बहुत अच्छे से। मिक्स करके हम इसका एक अच्छा डो बना लेंगे इस तरह से। डो रेडी हो जाने के बाद में हम हाथ में तेल लगाएंगे और थोड़ा सा डो अपने हाथ में लेके इस तरह से लंबा करेंगे और नगेट्स के शेप में हम इसे कट कर लेंगे। नगेट्स के बाद इसी तरह हम इसे एक और दूसरे शेप में भी बना सकते हैं। हम इसमें स्माइली बना सकते हैं, जैसे हम मार्केट से रेडीमेड जो ख़रीदते हैं उसमें स्माइली बना होता है, नगेट्स होते हैं, तो स्माइली हम इतने इजीली देखिए इसमें बना सकते हैं। ये हमारा स्माइली बन के रेडी हो गया है। इसको मैं आँख और मुंह का शेप दे दूँगी। स्माइली के बाद हम नॉर्मल बॉल बनाकर भी इसे डीप फ्राई कर सकते हैं। अगर आपके पास आइसक्रीम स्टिक्स हैं तो आइसक्रीम स्टिक्स पर इसको स्टिक करके भी डीप फ्राई किया जा सकता है। अब एक पैन में मैंने ऑयल गरम कर लिया है और अब मैं इन्हें अच्छे से डीप फ्राई कर लूँगी। इसी तरह से आप इसे कई डिफरेंट शेप्स में बना सकते हैं। Heart shape, flower shape, market में बहुत सारे सांचे अवेलेबल हैं, आप उसका इस्तेमाल करके इसे बना सकते हैं। ये आप अपने बहुत सारे गेट टुगेदर्स, किटी पार्टीज़, आपके घर में बर्थडे पार्टीज़ है उसमें, या फिर आप चाहें तो बच्चों को टिफ़िन में भी बना के दे सकते हैं। ये बहुत टेस्टी होते हैं और खाने में बहुत मज़ा आता है। इसे आप डिफरेंट टाइप की चटनीज़ के साथ में भी सर्व कर सकते हैं। मैंने तीन चीज़ों के साथ में इसे सर्व किया है, खट्टी मीठी पुदीने की चटनी, मेयोनी और टमाटो सॉस के साथ में। इसे आप अपने घर में बनाएं और ढेर सारी वाहवाहियाँ बटोरें। तो मेरी आज की रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में बताना बिल्कुल ना भूलें। मेरी आज की इस रेसिपी को अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ में शेयर करें और सब्सक्राइब करें और हाँ, लाइक भी करें। मैं इसी तरह से आपके लिए ढेरों रेसिपीज़ लाती रहूँगी। अपना प्यार और सपोर्ट मेरे साथ इसी तरह बनाए रखें। Thank you so much.
It's very yummy and tasty. Must try.